नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Jasmeet Ahluwalia, bariatric advance laparoscopic and laser surgeon, और इस वीडियो में हम बात करेंगे gallbladder के कैंसर के बारे में। Gallbladder cancer unfortunately northern India में काफ़ी कॉमन है, लेकिन इसके Symptoms इनिशियली ढूंढना बहुत मुश्किल रहता है क्योंकि इनिशियल Symptoms बहुत सटल होते हैं और जब तक ये फैल नहीं जाता या एडवांस नहीं हो जाता बहुत सारे लोगों को इसके Symptoms के बारे में पता नहीं चलता। इसके symptoms as mild as simple upper abdominal discomfort से लेकर आपको जॉन्डिस हो सकता है, अपर abdomen में पेन हो सकती है, आपको एक लंप फील हो सकता है, अपर abdomen में फीवर हो सकता है, और ये सारे Symptoms में एक सिम्टम आपके gallbladder cancer का हो सकता है। Gallbladder cancer होने का खतरा किन लोगों में ज़्यादा है? जिस तरह फीमेल्स में gallbladder का स्टोन होने का रिस्क ज़्यादा रहता है, उसी तरह gallbladder cancer का रिस्क भी फीमेल्स में ज़्यादा है। एज ज़्यादा होना इटसेल्फ एक कारण है, ये कैंसर ज़्यादा एज में ज़्यादा कॉमनली देखा जाता है। gallbladder में अगर पॉलिप्स हैं, स्पेशली बड़ा पॉलिप है या मल्टीपल पॉलिप्स हैं, तो इन पेशेंट्स में भी कैंसर होने का रिस्क ज़्यादा रहता है। इसके अलावा स्मोकिंग करना, अनहेल्दी हैबिट्स होना, ओबेसिटी होना, ये भी एक gallbladder cancer का कारण बन सकते हैं। प्राइमरी स्क्लेरोजिंग कोलेंजाइटिस और कुछ सीबीडी के ऐसे सिस्ट्स हैं जिनमें gallbladder का कैंसर का रिस्क बढ़ जाता है। क्रॉनिक सैल्मोनेला इन्फेक्शन भी एक इसका कारण है। लेकिन बहुत सारे पेशेंट्स में कोई भी स्पेसिफिक कारण मिलना पॉसिबल नहीं होता और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि किसी को gallbladder cancer है तो हमें उसके अंडरलाइंग कोई ना कोई ठोस कारण मिल ही जाए। बहुत सारे पेशेंट्स में gallbladder cancer का पता gallbladder के ऑपरेशन के बाद ही चलता है, यानी कि उन्होंने gallbladder स्टोन की वजह से ऑपरेशन करवाया और बाद में जब उसका टेस्ट हुआ तो उसमें पता चला कि gallbladder में कैंसर था। ऐसा उन केसेस में ज़्यादा कॉमन है जब ये प्रॉब्लम इनिशियल stages में हो और gallbladder का कैंसर gallbladder की वॉल तक ही सीमित हो। Gallbladder cancer का डायग्नोसिस कैसे बनता है? वेल, अगर तो आपको इनमें से कोई Symptoms हैं या किसी और सिम्टम की वजह से आपके जब टेस्ट करवाए जाते हैं, यानी कि पेट का अल्ट्रासाउंड या सीटी स्कैन, तो बहुत सारे पेशेंट्स में उनमें ये डाउट उभर कर आता है। अल्ट्रासाउंड या सीटी स्कैन पर ये डाउट होने के बाद और कुछ टेस्ट करवाए जा सकते हैं जो हमारे इस डायग्नोसिस में हेल्प करते हैं। ब्लड टेस्ट के अंदर रूटीन ब्लड टेस्ट के अलावा लिवर फंक्शन टेस्ट, यानी कि वो सारे टेस्ट जो लिवर का फंक्शन दिखाते हैं, सी ए नाइन्टी नाइन, सी ई ए, ये ट्यूमर मार्कर्स हैं जो कैंसर के तरफ इशारा करते हैं। स्कैनिंग जैसे अल्ट्रासाउंड सीटी के अलावा एम आर आई या एम आर सी पी की जा सकती है जो ज़्यादा सेंसिटिव हैं gallbladder के कैंसर को लेकर। लास्ट में किसी भी कैंसर के लिए बायोप्सी की जाती है, लेकिन gallbladder cancer में हमेशा ये ज़रूरी नहीं होता। बहुत रेयर केसेस में जब gallbladder cancer का डायग्नोसिस ना बन रहा हो तब एक बायोप्सी भी की जा सकती है। हर और कैंसर की तरह gallbladder cancer की भी स्टेजिंग की जा सकती है। स्टेजिंग समझना थोड़ा मुश्किल रहता है, लेकिन इसको हम सिंपल लैंग्वेज में जानें तो स्टेज वन का मतलब है कि gallbladder के अंदर के हिस्से में ही कैंसर कन्फाइंड है। स्टेज टू में gallbladder की जो बाकी वॉल्स हैं, यानी कि उसकी मसल है, वो भी इन्वॉल्व हो जाती हैं।
स्टेज थ्री में gallbladder के साथ का ऑर्गन जैसे कि लिवर है उसमें कैंसर फैल जाता है और स्टेज फोर में ये और एडजेसेंट ऑर्गन्स या बॉडी के दूसरे हिस्सों में फैल जाता है। इसके ट्रीटमेंट में स्टेज वन में अगर ये gallbladder के अंदर ही सीमित है तो सिंपल gallbladder removal से ही इसका क्योर हो सकता है। अगर आपके सर्जरी के बाद ऐसा देखा गया है कि बिल्कुल इनिशियल स्टेज में आपका कैंसर था और उसके स्प्रेड का कोई भी एविडेंस नहीं है तो सिंपल जो आपने gallbladder सर्जरी करवाई है वो भी सफिशेंट हो सकती है। लेकिन जैसे जैसे इसकी स्टेजिंग बढ़ती जाती है इसका ट्रीटमेंट मुश्किल होता जाता है। बाद की स्टेजेस में हम लोग लिवर के रिसेक्शन कर सकते हैं, यानी कि जब ये लिवर तक फैल गया है और कहीं और नहीं फैला है तो हम gallbladder के साथ साथ जो लिवर जुड़ा हुआ है उसका पार्ट रिमूव कर सकते हैं। लेकिन अगर ये और ज़्यादा फैल गया है तब इसकी सर्जरी पॉसिबल नहीं रहती। पीलिया कम करने के लिए आपको एक ट्रीटमेंट किया जा सकता है ताकि पीलिया कम हो जाए और उसके बाद आपको कीमोथेरेपी या रेडियोथेरेपी के थ्रू रिलीफ दिया जा सकता है। अगर तो gallbladder इंसिडेंटली डायग्नोस हुआ है, यानी कि आपके gallbladder को निकालने के बाद उसमें पता चला है कि ये स्टेज वन था और कहीं और नहीं फैला है, तब तो इसके सर्वाइवल चांसेस यानी कि हेल्थ और आपकी लाइफ अच्छी रहती है। लेकिन इसके फैलने के बाद gallbladder का जो ट्रीटमेंट है बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं है। इसमें सर्वाइवल चांसेस बाकी कैंसर्स के हिसाब से बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि पेशेंट्स यूजुअली लेट स्टेज में प्रेजेंट करते हैं और तब तक ये कैंसर बहुत हद तक फैल गया होता है। लेकिन फिर भी आप अपने डॉक्टर से मिलिए, देखिए कि क्या स्टेज है और उस स्टेज में क्या बेस्ट इलाज किया जा सकता है। अगर gallbladder का क्योर पॉसिबल ना भी हो तब भी बहुत सारी पेलिएटिव केयर अवेलेबल है, यानी कि पेलिएटिव केयर से हम पेशेंट की लाइफ बेटर कर सकते हैं, कुछ हद तक उसे प्रोलॉन्ग कर सकते हैं और इस कैंसर की आने वाली कॉम्प्लिकेशंस को कम कर सकते हैं। वी होप कि ये वीडियो देखकर आपको gallbladder cancer के बारे में कुछ जानकारी मिली होगी और आप अपना डिसीजन बेटर वे से ले पाएंगे। Thank you.